ओम नमस्षिवाई, जैश्री महांकाल हरहर महादयो आपके हातों में आपकी हतेली पर एक्स का निसान बनता है दो रेखाओं का अपस में कटना, दो रेखाओं का किसी भी विस्तार पुर्वक जगा पर एक्स का निसान दिखाए देता है अपनी पूरी हतेली को आप साब धोले और धोने के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारी हतेली पर X का निसान बन रहा है या काला तिल है या लाल तिल है तो इन सभी चीजों का क्या संकेत हमारी जीवन पे पड़ता है आपके मन में कहीं सारी शंकाय होती है बहुत सारे जातकों की रेखाय आपस में बहुत कटी हुई होती है जहां भी देखों वहाँ पर वो बहुत ज़दा कटी होती है एक से ज़्यादा एकस किसी के हाथों में बनता है एक से ज़्यादा तिल होता है तो ऐसी पूरी परिस्थितों में आपकी लाइफ पर क्या प्रभाव पड़ता है इस दो मिनिट के वीडियो में आप समझ लीजेगा बस वीडियो को पूरा देख कर चीजों को बहुत बारिकी से समझ लेंगे तो आप अपनी मदद कर पाएंगे और वो हल और उपाए कि क्या नकारत मकता है क्या पॉजिटिविटी ये कौन से सावधानिया रखना है सभी आप समझ जाएंगे अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कैए तो प्लीज सब्सक्राइब करें कमेंट्स में भूले नत का नाम लिखें अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विशलेशन हमसे करवाना वरतमान जीवन में कोई तकलीप परिशानी या कोई प्रस्न जो आपको परिशान कर रहा है इसक्रीन पर हमारे नंबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस और शुल्क लाग हो है अगर किसी भी जातक के हातों में एक्स का निसान बन रहा है तो सबसे पहली बात कि अपने मन से इस नेगिटिविटी को बाहर निकाल दे कि ये अशुब होता है कि दो रेखाओ का निसान बनना वी का निसान बनना या रेखाओ का अपस में कटना ये बहुत ही जादा सुब कर है जब आपके ग्रह जो है आपके पक्ष में बहुत से चीज़े पॉजिटिव कर रहे हैं तो इस पर आपको बहुत हत्ता किसे पॉजिटिव वे में लेना है अगर आपके हाथ पर काला तिल है तो तिल होना बहुत जादा शुब कर है अगर आपकी हतेली पर कहीं भी काला वह शुबकर है लाल तिल और शुबकर है दोस्तों और अगर आपकी हतेली पर यह तीनों निसान है तो शिव जी की उपासना और अर्चना करें इससे आपको बहुत फाइदा मिलेगा और आपकी लाइफ में उन्नती होगी ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय